असलाम लेकों स्टूडेंट, हम अपना काम स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हमारा चाप्टर है, चाप्टर निबर वान, इंट्रेक्शन टू सेट, सेट के आपने प्रीएस एक वीडियो देखी जो हमने अप्लोड की थी, उसमें आपको क्या समझा है, वाट इस सेट, अगर एक जैसे चीजों को एक साथ जमा किया जाएं, तो वो सेट कहलाते हैं, तो पेटें, आप यहाँ पर भी देख रहे हो, अज सेट is, अ कलेक्शन ओव वेल डिफाइन अग्जों में और अबजट्स क्या है, वेल डिफाइन ऑपिट्स क्या है, और सेट क्या है, वीडियो से ह ने तिसमें ने देखा दो चीजे रिएलिक्स ती जो चीजे एक साथ थी उसा अफारी चाहँ जाता है तो हमारे की ते क्या होते है तो यह साथ जम्म कर देख बार जाता है तो यह सेट हो जाता है तो हम अगर सेट्स की डेपिनेशन डिव बाइस करें तो क्या होती है A set is the collection of well-defined object या simple lazy words में A set is the collection of same thing एक जिसी चीजों को एक साथ अगर जमार किया जाए तो वो हमारे सेट्स कहलाते है मेरे तमाम स्टूडियरंट क्लास 6 में बिलकुल नहीं हो आए है न्यू चाप्टर से तो मैं तमाम स्टूडियरंट से कहूँगी आप सब स्टूडियरंट से अपने काल स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप लोगोने क्या करा होगा इंस्ट्रक्शन से अपने फॉलो गी येस सेकंड पेश टुएंग की कि आपने हैदिक लिखी फर्स ट्रम 2020 और 2021 नियू सेशन गुर्ट थर्ड पेश पे आपको इस लेबल जो आप लूट किया था आप सबने वो कॉपी राइट किया होगा पैरी गुर्ट क्लास ll tws है मेरे तमाम स्टुडनस सब को इक नियूँ चीज़ आपके पास आती है आपके पैन black और blue पैन तो मेरे तमाम स्टुडन्स को अब जो हम नियूँ कांचयों करेंगे हमारा chapter सब्सक्राइब स्टार्ट होता है, सबसे पहले बिटे, हम सबसे पहले जब नाम शुरू करते हैं, अपने chapter कर title page बनाते हैं तो हमारा chapter के introduction to sets, हमें कहा लिकना है chapter number one, introduction to set, copy का first page हमारा title page बनेगा और टाइटल पीज हमेशा हम ब्लू मार्कर से बिनाएंगे ओके, have you done all students, good टाइटल पीज आपने ब्लू पार मार्कर से बिनाके नेक्स पीज से आप काम शुरू करेंगे आपकी कॉपी के अंदर आपकी कॉपी के अंदर जो टॉप लाइन है उसमें आपने मार्चल लाइन रोगी और टॉप लाइन के अपर आप तमाम स्टुडेंट्स ने क्या करना है अपनी एक्सराइस का नमबर मितना है आपको पता है आपके स्लिपस में शामिलेंस कौन से एक्सराइस नमबर 1A तो आपको देखा आपकी एक्सराइस नमबर 1A है तो टॉप लाइन पर मेरे तमाम स्टुडेंट्स अपने मार्कर से ब्लू मार्कर से हैधिंग लिखी है एक्सराइस नमबर 1A और आज की डेट मैंशन करेंगे हमने डेट लखी लाइब साइड पर आपकर हम काम अच्छा मैं अपने तमाम स्टॉडेंट्स को यह बात बता दू हमने कौस्चन・ जब भी लिखना होगा हम ब्लैक पान लूज करेंगे विराइट कोज़चन उज्षचन विथ ब्लैक पान we write question with black pen then we write the answer with blue pen जब हमें answer लिखना है तो हम blue color से लिखेंगे एक मैं आपको थोड़ा से rough sketch दिखा देती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो फिर आप लोग अपनी copy पे same इसी तरह करें इसी दिखें बीटे आपने क्या कर रहा आपकी exercise का title पे question black pen से अब हम start करेंगे अपनी exercise exercise 1E exercise 1E एंदे हमारे question number 1 है pick out the well-defined sets from the following well-defined what is well-defined well-defined क्या होते हैं well-defined वो चीज़ होती है जिने हम easily define कर सकते हैं जिनका तालूग real life से उताइ जिनका रिलिस्टिक से होते हैं realistic thing is called well-defined जिने हम इसी दी major कर सकते हैं वो हमारे होते well-defined okay now I read question number 1 set chapter है classics बहुत इसी है और इसमें तो one word answers में है में answers बताशन में इस इप ये बताना it's a well-defined or not I read question number 1 A equals to test cricket captains of Pakistan हमें first set आपको जब भी small brackets में कोई वालो लिखी होती है वो आपके sets होते हैं तो आपको क्या बताना है एह में हमसे क्या पुछेगे test cricket captains of Pakistan क्या हम Pakistan team के cricket captains को count कर सकते क्या ये major है ये realistic है yes we can easily count it it's a well-defined तो हमें क्या लिखना है सबसे पहले black pen से हम question लिखेंगे equals to test cricket captains of Pakistan उसके बाद UN से उसकी next line में लिखेंगे well-defined इसके बाद हमारा question number two हमें क्या given है testy food B equals to testy food items हमें बताना है testy food items well-defined है it's a not well-defined क्या हम इने define कर सकते हैं या नहीं में इसकोछ students करेंगे it's a well-defined हमको सोचेंगे it's not well-defined why तो बिखेंगे well-defined test यहां पर जो word है mention tasty तो हो सकता है जो food मुझे पसंदे वो food आपको पसंद नहीं तो यह हम काउंट तो नहीं कर सकते इसमें हमारे पास डिफरेंट चीज़ है question number two जो हमारा tasty food item it's not well-defined okay number three C equals to Prime Minister of Pakistan पाकिस्तान सी जो है इसमें हमें किवाट बने Prime Minister of Pakistan Pakistan came in to be in 14 August 1947 Pakistan 14 August 1947 कुमारू से वाजूर में आया जब से अब दो बहुत सारे प्राइमिस्टर्स आएं क्या हमेरी काउंट कर सकते हैं yes we can count easily yes we can count easily so when we count easily it's a well-defined the third one is well-defined okay okay my dear students मैं आपको थोड़ा अपनी मॉडिल कॉपी के थूँ दिखा देती हूँ first time ताकि आप लेगो को easy हो काम करने में ये दिखे पीटे आपको काम किस तरह करना है like this question number one लिखा उसका अंसर वाल देपान question number two लिखा it's not well-defined C लिखा well-defined question number four then notice student in your class question number five equals to mathematics teacher in your school the both question is your homework आप इसको खुद करेंगे अच्छा इन दोनों को खुद करने के बाद जो काम हम खुद करते हैं वहां आपको हैडिंगे question number one करेंगे two करेंगे आप complete फिर उसके बाद three करेंगे three करेंगे बाद three कांस से लिखेंगे four start करने से पहले आप को यहां हादिंग देने होगी production इसके बाद आपने के लिखने question number four का question लिखना है और इसके बाद बताना है you're well-defined and not well question number five बताना है और यह बताना है you're well-defined and not well-defined thank you so much students और यह। दो देस्जश्श्पा शोखऴद से lockँ अ कर रहे होएं गहाम को कежता है होएंगे शेगी है शेग्लेवी जयाहे है